Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बात करेंगे खंड शिक्षा अधिकारी यानी बीईओ की नई भर्ती की। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि 2023 में एक बीईओ की भर्ती जरूर देखने को मिलेगी। अपडेट्स निकल कर आई हैं कि भर्ती जल्द आएगी, लेकिन यहाँ पर पदों की संख्या को देखकर बहुत सारे छात्र परेशान हैं, विचलित हैं कि सिर्फ 60 पद पर यह भर्ती होगी या इसके आसपास होगी। बहुत सारे छात्र इसको देखकर निराश भी हो रहे हैं, क्योंकि जो पिछली भर्ती आई थी 2019 में, उसमें 304 पद थे। तो दोस्तों, आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फिलहाल जो न्यूज़पेपर में खबर आई है वो ये आई है कि 60 से अधिक पदों का अधियाचन यूपीपीएससी को मिल चुका है। न्यूज़पेपर वालों को जो अपडेट दिया जाता है वो छाप देते हैं, एक्चुअल डेटा यूपीपीएससी से ही मिल पाएगा और अभी और अधियाचन आने भी हैं, ये भी इसमें लिखा गया है। देख सकते हैं, 4 साल बाद बेसिक शिक्षा विभाग में खंड शिक्षा अधिकारियों के 60 से अधिक पदों पर भर्ती होनी है। अब 60 से अधिक कितने पदों पर होनी है भर्ती, ये नहीं बताया गया। और आगे इसमें लिखा गया है कि शिक्षा निदेशालय की ओर से रिक्तियों का अधियाचन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग भेजा जा चुका है। दिसंबर तक खाली हुए पदों को समायोजित करते हुए जल्द संशोधित अधियाचन भी भेजा जाएगा। तो रिक्तियां बढ़ेंगी, तो आप परेशान मत हों। लेकिन दोस्तों ये भी है कि पिछली बार जो 300 के लगभग पदों पर विज्ञापन आया था, इतने पदों पर विज्ञापन इस बार मुश्किल है। 200 के आसपास पद इसमें होने वाले हैं। तो संशोधित अधियाचन बहुत ही जल्द यूपीपीएससी को मिलेगा, उसके बाद विज्ञापन इसका जारी हो जाएगा। और पिछली बार 304 पदों के सापेक्ष 5 लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। अंतिम परिणाम इसका जनवरी 2021 में जारी हुआ। गौरतलब है कि प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में निपुण लक्ष्य प्राप्त करने और बच्चों के सीखने के स्तर को सुधारने के उद्देश्य से महानिदेशक स्कूली शिक्षा विजय किरण आनंद के सभी विकास खंडों में अधिकारियों की तैनाती सुनिश्चित करने का निर्देश दिया गया है। तो ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर एक बहुत ही रेपुटेटेड पद होता है दोस्तों, खंड शिक्षा अधिकारी जिसके नाम में ही अधिकारी जुड़ा हुआ है। तो यदि आप इस भर्ती का इंतज़ार कर रहे थे तो तैयारी जरूर करिए, 60 पद को देखकर परेशान ना हों। बात करें योग्यता की तो इसमें बीएड दोस्तों मांगा जाता है, ग्रेजुएशन प्लस बीएड। डीएलएड वाले छात्र यहाँ पर एलिजिबल नहीं होते हैं। चयन की प्रक्रिया इसमें प्री और मेंस है, इंटरव्यू इसमें नहीं होता है। बाकी आगे की अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। इस साल ये विज्ञापन जरूर देखने को मिलेगा। और जो यूपीपीएससी ने exam कैलेंडर जारी किए हैं उसमें बहुत सारे डेट्स को आरक्षित करके रखा गया है, उन्हीं किसी एक date में इसका exam भी कराया जाएगा। इस भर्ती में भी कुछ समकक्ष अर्हता का विवाद था, चूँकि बीएड इसमें एलिजिबिलिटी थी तो बीएड के समकक्ष क्या-क्या चीज़ें रखी जाएंगी वो सब चीज़ें हल हो गई हैं। बस अब संशोधित अधियाचन की देर है। ये रहा आज की वीडियो में एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.